तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। आज आपकी crash course की डे 70 है, यानी डे 70 के तहत हम लोग देखेंगे जो महत्वपूर्ण आपके भूगोल और उत्तराखंड के प्रश्न होंगे। इसके बाद आपकी 20 क्लासेस बचती हैं, उसका पैनिक लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। crash course में मैंने आपसे कहा है नवंबर से नवंबर मिड या नवंबर 20 तक एंड हो जाएगा, क्योंकि ये सितंबर अक्टूबर, अब लगातार अक्टूबर में क्लास देना संभव नहीं है, क्योंकि अक्टूबर में मुझे दो बार छुट्टियां जाना है, यानी एक नवरात्र के टाइम पे, एक दीपावली। तो उस दौरान आप लोगों के लिए जो क्लासेस होती हैं वो थोड़ा सा एडजस्ट करने वाली, मैंने पहले भी इसी टाइप की चीज़ें की हैं, हल्का सा उस टाइम पे एडजस्ट करना होता है। तो नवरात्र और दीपावली की छुट्टियों की वजह से, यानी उस टाइम पे मुझे कहीं जाना है, तो आपकी जो अक्टूबर में जो क्लासेस होती हैं वो उस रूटीन पे नहीं आ पाएंगी, मतलब जिस तरीके से डेली आते हैं आएंगी डेली, लेकिन crash course से हो पाता है या नहीं हो पाता वो अलग चीज़ है। बट नवंबर मिड तक या नवंबर 20 तक आपका crash course में एंड कर दूंगा, ठीक है। अब कितनी क्लासेस बचती हैं, आज के बाद 20 क्लासेस बचती हैं, तो बहुत बड़ी बड़ा इश्यू नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। देखिए अगला जो क्वेश्चन आता है, भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है, लिखो। अभी जैसे इस टाइम पे छुट्टी के टाइम पे मैं आपको नवरात्र वगैरह के टाइम पे कुछ क्वेश्चन विंसर ईयर बुक के कराऊंगा, ठीक है। भारत का मैनचेस्टर लिखो, भारत का मैनचेस्टर, भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है, अहमदाबाद को कहा जाता है। मतलब एक प्रकार की तुलना की गई है, ठीक है, अहमदाबाद। अब जैसे ये मैनचेस्टर जो है अपने आप में जो लंदन वगैरह में बहुत फेमस है, मतलब ब्रिटेन वगैरह में, तो ये जिस चीज़ के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है उससे तुलना की गई है, इस वजह से कहा गया है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है आपका मैनचेस्टर कर दो। अगला जो क्वेश्चन लिखना है आपको, देश में सबसे पहले सूचना प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा कब की गई थी? देश में सर्वप्रथम, देश में सर्वप्रथम सूचना प्रौद्योगिकी नीति यानी IT, ठीक है, सूचना प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा, देश में सर्वप्रथम सूचना प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा, यानी देश में सबसे पहले सूचना प्रौद्योगिकी नीति की जो घोषणा की गई थी वो किस वर्ष की गई थी ये बता रहा है, यह अपने आप में 1992 में, यानी उन्नीस सौ बयानवे में, ठीक है। लिखो 1992, उन्नीस सौ बयानवे में सबसे पहले इसकी घोषणा की गई थी। अगला लिखो आप लोग, लौह इस्पात उद्योग में कच्चे माल के रूप में क्या-क्या प्रयुक्त होता है? जैसे लौह इस्पात उद्योग होता है, लौह आयरन स्टील वाला, ठीक है, इस्पात उद्योग, इसमें जो कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है यानी रॉ मटेरियल, इसमें जो कच्चा माल होता है, तो ये कच्चे माल के रूप में क्या-क्या चीजें प्रयुक्त की जाती है? इसमें लौह अयस्क होता है, कोयला होता है, चूना पत्थर होता है, ठीक है। लिखो लौह अयस्क, लौह अयस्क, कोयला और चूना पत्थर, चूना पत्थर, ये सब चीजें किसमें यूज की जाती है बच्चों? अपने आप में लौह इस्पात उद्योग के अंदर प्रयुक्त की जाती है, ठीक है। अगला लिखो, सनराइज उद्योग किसको कहा जाता है?
सनराइज उद्योग। सनराइज नाम से लगता है आपको उभरते हुए, यानी जब सनराइज होता है ना, यानी उभरते हुए उद्योगों को सनराइज उद्योग कहा जाता है। तो बेसिकली ऐसे उद्योग जो उभर रहे हैं, लाइक सूचना प्रौद्योगिकी है, शिक्षा से संबंधित है, चिकित्सा से संबंधित है, ठीक है। तो इसमें लिखो उभरते हुए उद्योग, उभरते हुए उद्योग। अब आप होगे सर उभरते हुए उद्योग में क्या हुआ, जैसे सूचना प्रौद्योगिकी आईटी, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी हो गया। इसके अलावा शिक्षा से संबंधित उद्योग हो गए, शिक्षा उद्योग हो गए, शिक्षा से संबंधित जो भी उद्योग हैं, ठीक है, और चिकित्सा से संबंधित जो उद्योग हो गए। पहले क्या होता था, पहले मतलब स्टार्टिंग में जब ये इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था, वो किन चीज़ों का होता था, कोई लोहा इस्पात उद्योग, ये उद्योग, वो उद्योग। लेकिन अब ये थोड़ा सा टेक्नोलॉजी चेंज हो के मतलब हम अलग तरीके से सोच रहे हैं, तो उसको क्या बोला जाता है, सनराइज उद्योग कहा जाता है। इसको आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे, ठीक है। अगला लिखो, प्यासी भूमि का देश किसको कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया को। क्या लिखोगे, प्यासी भूमि का देश, प्यासी भूमि का देश किसको कहा जाता है, ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है, ठीक है। और यहीं पे आप लोग एक चीज़ देखना, इस देश में यानी इस कॉन्टिनेंट में भी कह सकते हो, ऑस्ट्रेलिया में दो प्रमुख नदियां बहती हैं, उसका नाम है मर्रे एंड डार्लिंग नदियां, ठीक है। मर्रे और डार्लिंग नदियां किस देश में बहती हैं, डार्लिंग नदी, ठीक है। ये किस देश में बहती है अगर पूछता है तो ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। यहीं पे ध्यान रखना, ये मैंने आपको मैप मैपिंग जब कराई थी तब भी मैंने आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में बताया था कि मर्रे और डार्लिंग नदियां किस देश में बहती है। और हाँ, एक मेरी व्यक्तिगत सलाह आप लोगों से है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कॉन्टिनेंट कराए हुए हैं, ठीक है। यूकेपीएससी वहां से क्वेश्चन पूछता है, फिर मत कहना कि हमसे नहीं हो पाया। वहां से क्वेश्चन पिक करता है यूकेपीएससी कॉन्टिनेंट, यानी जो अपने महाद्वीप हैं उसमें छह कराए हैं मैंने, सिर्फ और सिर्फ एशिया बचा हुआ है। तो मेरी पर्सनल आपसे रिक्वेस्ट है, प्लेलिस्ट में जाके कहीं ना कहीं एनसीईआरटी करके या कुछ होगा, महाद्वीपों के बारे में मैंने पहले पढ़ाया था, ऐसा कॉन्फिडेंस नहीं होगा जैसे आज के टाइम पे है। वो तो स्टार्टिंग में मैंने सबसे पहले महाद्वीप ही पढ़ाए थे एक बार, एक ऐसा दौर भी था, ठीक है। तो वहाँ पे देख लेना, जितना भी आपको तो समझने से मतलब, आपको इन्फॉर्मेशन लेने से मतलब, उस चीज़ को देख के जाना। कॉन्टिनेंट होंगे कहीं एनसीईआरटी भूगोल या कोई ना कोई फोल्डर बना होगा, वहाँ चेक कर लेना, ठीक है, थंबनेल देख लेना। अगला लिखो, जनसंख्या पिरामिड से आप क्या समझते हैं, जनसंख्या पिरामिड, ठीक है। अगला लिखना है आपको, जनसंख्या पिरामिड से आप क्या समझते हैं या जनसंख्या पिरामिड को कैसे आप लोग डिफाइन करेंगे उसके बारे में, ठीक है। ये कुछ नहीं बच्चों, ये जनसंख्या पिरामिड क्या होता है, किसी देश की जनसंख्या के स्ट्रक्चर को बताता है, ठीक है। तो लिखो जनसंख्या पिरामिड, जनसंख्या पिरामिड, जनसंख्या पिरामिड ये क्या होता है, ये होता है बच्चों किसी देश की जनसंख्या संगठन का अध्ययन करने की एक विधि होती है, ठीक है। उस देश की जनसंख्या का किस प्रकार का स्ट्रक्चर है उसका अध्ययन, ठीक है। लिखो जनसंख्या के स्ट्रक्चर का अध्ययन, स्ट्रक्चर का अध्ययन मतलब वहाँ पे कितने बूढ़े लोग हैं, कितने जवान लोग हैं, कितना क्या है, ये सब चीज़ें बताता है, एक प्रकार का पिरामिड होता है, ठीक है। अगला लिखो, लाइकेन और मांस किस महाद्वीप की प्रसिद्ध अपने आप में क्या है, वनस्पति है। लिखो लाइकेन प्लस मांस नाम की जो वनस्पति है वो किस महाद्वीप में पाई जाती है। बेसिकली अगर ऐसे क्वेश्चन अगर पूछता है तो ध्यान रखना ही पाई जाती है तो अंटार्कटिका महाद्वीप में। कहाँ? अंटार्कटिका महाद्वीप में, अंटार्कटिका महाद्वीप में, अंटार्कटिका महाद्वीप में लाइकेन और मांस नाम की वनस्पति क्या होती है, पाई जाती है। अगला लिखना है आपको यहीं पर, ग्रेट बैरियर रीफ किस महासागर में है, ये इंपॉर्टेंट कर देना है, ठीक है। Great Barrier Reef, Great Barrier Reef ये है अपने आप को। जैसे आप लोग ऑस्ट्रेलिया का महाद्वीप देखोगे, ऑस्ट्रेलियन महाद्वीप के जो पूर्वी भाग है इस प्रकार से एक रीफ है, कोरल रीफ होते हैं ना ये, जैसे इसी तरीके से बहुत बड़ा रीफ है ये। तो ये जो ग्रेट बैरियर रीफ है ये प्रशांत महासागर में है। कहाँ पर है? प्रशांत महासागर, यानी इसी के ब्रैकेट में लिख लो ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में। अगर आप ऑस्ट्रेलिया का पूर्वी ईस्टर्न पोर्शन देखोगे उससे लगा हुआ एक ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक है, तो प्रशांत महासागर में है। यहीं पर अगला क्वेश्चन लिखना है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पर्वत कहाँ स्थित है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पर्वत ये भी अपने आप में कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में। लिखो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पूर्वी भाग में, यानी eastern portion of Australian continent में क्या है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। अगला लिखो, विश्व में कॉफी बंदरगाह के नाम से किसको जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट है सैंटोस, जो कि ब्राजील में पाया जाता है, ठीक है। लिखो विश्व में कॉफी बंदरगाह, यहाँ पर कॉफी का जो होता है वो बहुत ज्यादा निर्यात होता है, बंदरगाह यानी एक्स, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ठीक है। कॉफी बंदरगाह कहा जाता है सैंटोस को, सैंटोस बहुत इंपॉर्टेंट। और ये सैंटोस जो पड़ता है ये पड़ता है बच्चों ब्राजील में, ठीक है। ब्राजील वैसे भी अपने आप में कॉफ़ी उत्पादन के लिए जाना जाता है, आप लोग जानते होंगे। तो इस बंदरगाह से बहुत अधिक मात्रा में क्या किया जाता है, कॉफ़ी का एक्सपोर्ट किया जाता है। और ब्राजील की जो अर्थव्यवस्था है बहुत हद तक इसी कॉफ़ी पे भी क्या रहती है, डिपेंड रहती है, ठीक है। तो कॉफ़ी बंदरगाह किसको कहते हैं आपको पता चल गया। अगला लिखना आपको, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? फॉल, ठीक है। लिखो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात, सबसे ऊंचा जलप्रपात ये है बच्चों एंजिल जलप्रपात। और यहीं पे आपको होमवर्क है, किस नदी पे है ये, किस नदी पे है ये आपको कमेंट सेक्शन में करना है, बताना है, ठीक है, कि जो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, फॉल है, वो किस नदी पर है। अगला लिखना आपको, अस्वान बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? अस्वान बांध का निर्माण किया गया है नील नदी पर, नाइल कहते हैं इसको, ठीक है, नील नदी पर क्या किया है अपने आप में अस्वान बांध का निर्माण किया गया, ये भी ध्यान रखना। और अगला लिखना है आपको, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? डेजर्ट, ठीक है, लिखो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, ये है बच्चों सहारा मरुस्थल। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल है। इस चीज को भी आपने क्या रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा का मरुस्थल है। इस पोर्शन को भी आप लोग क्या रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है, मतलब इस क्वेश्चन को। अगला लिखना है आपको, नील नदी कहाँ से निकलती है? नील नदी ये है एक झील है, एक लेक है, उसका नाम है विक्टोरिया झील, वहीं से निकलती है, ठीक है, लिखो विक्टोरिया झील से, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है, ठीक है, विक्टोरिया झील से क्या निकलती है अपने आप में, नील नदी निकलती है। अगला लिखो अफ्रीका महाद्वीप, तो मैंने विश्व प्रसिद्ध नियाग्रा जलप्रपात लिखो, मोस्ट इंपोर्टेंट नियाग्रा जलप्रपात। एक तो लिखना है आपको होमवर्क में, मतलब कमेंट सेक्शन में खुद ही बताओगे, ठीक है, पता तो चले कितना सीरियस हो, किस नदी पर है ये बताना है। और मैं इसको बता देता हूँ, ये दो झील हैं, इरी और ऑन्टेरियो, उनके मिड में पाया जाता है, ठीक है, लिखो इरी व ऑन्टेरियो झील के मध्य, इरी प्लस ऑन्टेरियो झील के मध्य क्या पाया जाता है अपने आप में, नियाग्रा जलप्रपात, ठीक है। अब आप कहोगे इरी और ऑन्टेरियो क्या है, देखो एक ये चीज लिख लो यहीं पे ब्रैकेट में, होम्स, होम्स ये उत्तरी अमेरिका की ग्रेट लेक है, ठीक है, लिखो उत्तरी अमेरिका की ग्रेट लेक बोलते हैं इनको, महान झील है, ठीक है, ग्रेट लेक। इसमें ह्यूरान हो गया, ऑन्टेरियो है, मिशिगन है, इरी है और ऐसे भी होगा कुछ, ठीक है। ये होम्स वाला आपको पता होना चाहिए कि ये पांच झीलें हैं उत्तरी अमेरिका की ग्रेट झील है। तो आप लोग इसको अपना नेट पे सर्च करके, मैंने बहुत बार पढ़ाया भी है, इसको चेक करना कि उत्तरी अमेरिका में ग्रेट लेक कौन कौन सी है। ये प्रश्न इस तरीके से भी पूछता है कि इनमें से कौन सी ग्रेट लेक का एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है। तो देखो ह्यूरान हो गया, ओंटारियो हो गया, मिशिगन है, इरी है और सुपीरियर है। ये उत्तरी अमेरिका जो कि अमेरिका महाद्वीप यानी उत्तरी अमेरिका यानी जो यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और कनाडा, उनकी बाउंड्रीज पे पाई जाती हैं। ये पांच झीलें हैं, इनको होम्स, मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं कि आपको याद कैसे होगा। ये उत्तरी अमेरिका की ग्रेट झील आप लोग लिख लेगा, लिख लेना, ह्यूरान है जैसे ह्यूरान, ठीक है, ह्यूरान। ओ से क्या लिखोगे? ओंटारियो, ये जो ऊपर लिखा है ओंटारियो। इसी के अलावा एम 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 से क्या लिखोगे? मिशिगन झील, ठीक है। ई से क्या लिखोगे? इरी झील, और एस से क्या लिखोगे? सुपीरियर झील, ठीक है। ये पांच झीलों के नाम आपको याद रखना। ये बहुत पूछता है कि इसमें से कौन सा आपका ग्रेट लेक है और कौन सा ग्रेट लेक नहीं है, तो वहां क्वेश्चन गलत मत करके आना, ये ध्यान में आपको क्या रखना है, अपने माइंड पे रखना मतलब ये चीज़ें, ठीक है। अगला लिखो पेंगोंग झील, कहाँ पर, ये तो पता ही है आपको, पेंगोंग झील, पेंगोंग झील ये लद्दाख में है, ठीक है बच्चों। लद्दाख में ऐसा पोर्शन जो तिब्बत के पास है, तिब्बत का इलाका जो है लद्दाख का, वहां पे पेंगोंग झील पाई जाती है। अगला लिखना आपको, बेरिंग जल संधि किन दो महाद्वीपों को अलग करती है? बेरिंग जल संधि किन दो महाद्वीपों को अलग करती है? ये करती है बच्चों एशिया प्लस उत्तरी अमेरिका, उत्तरी नॉर्दर्न अमेरिका को अलग, मतलब एक पानी का गलियारा होगा ये, ठीक है। आप इतना टेंशन मत लेना। जैसे मैंने कहा कि ये एशिया महाद्वीप की बाउंड्री होगी, ठीक है, यहाँ पर ये बेरिंग जल संधि होगी, पानी का एक भाग हो गया समझ लो, और ये उत्तरी अमेरिका होगा। तो मैंने ये कह दिया, ये जैसे एशिया हो गया, ये नॉर्थ अमेरिका हो गया महाद्वीप, और ये बेरिंग जल संधि होगी। तो ये बेरिंग जल संधि, ये बेरिंग स्ट्रेट है, ठीक है, बी एस लिख दिया मैंने। ये बेरिंग जल संधि ने इस संकरे भाग ने, पानी के भाग ने इन दो कॉन्टिनेंट को सेपरेट कर दिया, यानी एक पानी का गलियारा है जो दो भागों को क्या करता है, सेपरेट करता है। तो बेरिंग जल संधि किस किस को अलग करती है पूछेगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अगला लिखना आपको, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप ये है बच्चों अरब प्रायद्वीप, अरब प्रायद्वीप, ठीक है, अरब प्रायद्वीप। ये थे आपके भूगोल के आज के क्वेश्चन। इसके बाद आपका नंबर आता है उत्तराखंड का, और आप लोग खुद ही जानते हैं जब तक आपकी उत्तराखंड नहीं पढ़ोगे तब तक आपकी आत्मा को तृप्ति नहीं मिलेगी। हालांकि अब यूकेपीएससी एग्जाम करा रहा तो हल्की फुल्की तृप्ति अब आपको बिना उत्तराखंड पढ़े भी मिलने लग गई होगी। उत्तराखंड देखो, उत्तराखंड में पहला क्वेश्चन लिखना आपको आज का, बाणासुर के किले को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? बाणासुर किला जो चंपावत में है, बाणासुर के किले को स्थानीय मतलब जो वहां के लोग कहते हैं, स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? स्थानीय भाषा में, ठीक है। तो बाणासुर का जो नाम है मारकोट का किला है, क्या है? मारकोट का किला, मारकोट का किला यानी बाणासुर का जो किला है उसका स्थानीय भाषा में जो नाम है बच्चों वो है मारकोट का किला। अगला आपने लिखना है स्वामी विवेकानंद ने चंपावत में रामकृष्ण शांति मठ की स्थापना कब की थी? रामकृष्ण शांति मठ स्थापना कब हुई थी? 1901 में। किसने की थी ये? स्वामी विवेकानंद जी ने। स्वामी विवेकानंद कहाँ की थी? चंपावत में। स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण शांति मठ की स्थापना 1901 में स्वामी विवेकानंद जी की थी चंपावत में, ठीक है। अगला लिखना आपको, आधुनिक पिथौरागढ़ को किसने बसाया? राजा पिथौरा या प्रीतम शाही? लिखने की जरूरत नहीं है, आधुनिक पिथौरागढ़ लिख लो, वैसे आएगा नहीं ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। आधुनिक पिथौरागढ़ को किसने बताया? राजा पिथौरा शाही या प्रीतम, जो भी लिखते हो, प्रीतम शाही या पिथौरा लिख दो, राजा पिथौरा या प्रीतम शाही, आता नहीं है, ठीक है, ये तो मैं ऐसी, या प्रीतम शाही या प्रीतम शाही, ठीक है, जो भी लिखना है आपको आप अपने हिसाब से लिख लो। अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, मझेड़ा ताम्रपत्र का संबंध किससे है? राजा विजय बम से, ठीक है। मझेड़ा ताम्रपत्र लिखो, मझेड़ा ताम्रपत्र राजा विजय बम, राजा विजय बम से संबंधित है, ठीक है। कौन सा? मझेड़ा ताम्रपत्र। अगला यहीं पे आपने लिखना है माहेश्वरी कुंड और थामरी कुंड कहां पर है? मुनस्यारी में। माहेश्वरी कुंड व थामरी कुंड, माहेश्वरी कुंड प्लस थामरी कुंड, थामरी कुंड ये कहाँ है? मुनस्यारी में है बच्चों, ठीक है। मुनस्यारी, और मुनस्यारी कहाँ पड़ता है? ब्रैकेट में लिख लो आप लोग, पिथौरागढ़ में, ठीक है। मझेरा वो मतलब ये आपका माहेश्वरी और थामरी कुंड। अगला आपने चार नाम लिखने हैं, एक लिखो हीरामणि ग्लेशियर, यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, दिख जाएगा ना, थोड़ा ऊपर करना पड़ेगा, हीरामणि ग्लेशियर, दूसरा लिखो पोंटिंग ग्लेशियर, तीसरा लिखो काली ग्लेशियर, और चौथा मिलम ग्लेशियर और पांचवा पिनौरा ग्लेशियर। ये सब के सब ग्लेशियर हैं, ये किस जनपद में पड़ते हैं आपके यहाँ? पिथौरागढ़ जनपद में, ठीक है। तो लिख लो, क्या क्या लिखोगे, एक लो हीरामणि, हीरामणि ग्लेशियर प्लस पिनो, मतलब दूसरा लिख लो आप लोग पॉन्टिंग ग्लेशियर, तीसरा लिखो काली ग्लेशियर, पॉन्टिंग ग्लेशियर, तीसरा काली ग्लेशियर। इसके अलावा दो और लिख लो आप लोग, एक लिखो मिलम ग्लेशियर और एक पिनौरा ग्लेशियर, ठीक है। मिलम व पिनौरा, मिलम प्लस पिनौरा ग्लेशियर, ये सब के सब कहाँ है? पिथौरागढ़ में है, ठीक है। कहाँ पर है? पिथौरागढ़ में है, पिथौरागढ़ जनपद में है मतलब, ठीक है, मुनस्यारी वगैरह के पास है, इसको ध्यान रखना। अगला लिखो, मीठा रीठा साहिब गुरुद्वारा कहाँ है? मीठा रीठा साहिब गुरुद्वारा, साहिब गुरुद्वारा ये है अपने आप में किस जनपद में है? चंपावत जनपद में अपने आप में ये है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपने लिखना है, देखिए आपने लिखना है अखिल तारिणी मंदिर, क्या लिखोगे? अखिल तारिणी मंदिर, अखिल तारिणी मंदिर ये कहाँ है? चंपावत में। अखिल तारिणी मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? चंपावत में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, मानसरोवर यात्रा हेतु वर्तमान में प्रयुक्त दर्रा कौन सा है? उत्तराखंड में मानसरोवर यात्रा यात्रा हेतु प्रयुक्त दर्रा किस दर्रे के किस पास से होकर आप लोग जाते हैं? लिपुलेख दर्रा लिखो, लिपुलेख दर्रा, ठीक है। लिपुलेख दर्रे से होके, होते हुए हम लोग कहाँ जाते हैं? मानसरोवर, मतलब मानसरोवर जाते हैं। अगला लिखो, मानसरोवर यात्रा में राज्य का अंतिम पड़ाव, मानसरोवर यात्रा में राज्य का अंतिम पड़ाव, यानी कौन सा पड़ाव राज्य का अंतिम पड़ाव है मानसरोवर यात्रा में? आपको पता होना चाहिए, नवी ढांग बोलते हैं इसको, ठीक है, नवी ढांग, नवी ढांग जो है राज्य का अंतिम क्या है पड़ाव है, कहाँ मतलब ये मानसरोवर यात्रा में। अगला लिखना आपको, सीराकोट का किला कहाँ पर अवस्थित है? डीडीहाट पिथौरागढ़ में। सीराकोट का किला लिखो, सीराकोट किला कहाँ है? डीडीहाट, और ब्रैकेट में लिखो पिथौरागढ़ जिले में, ठीक है, क्योंकि डीडीहाट अपने आप में कहाँ पड़ता है? पिथौरागढ़ जिले में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने यहीं पर लिखना है, गोरा अट्ठावली त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है? लिखो गोरा अट्ठावली त्योहार मनाती है राजी जनजाति, ठीक है, यहीं लिख देता हूँ, गोरा अट्ठावली त्योहार, त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है? राजी जनजाति। लिखो कौन सी जनजाति मनाती है? राजी जनजाति के द्वारा इसको मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने लिखना है, लड़ीधुरा मेला और मानेश्वर मेला कहाँ पर लगता है? चंपावत में। लड़ीधुरा मेला और मानेश्वर मेला किस जगह पे लगता है? चंपावत में। लड़ीधुरा मेला व मानेश्वर मेला, ठीक है, लिखो लड़ीधुरा मेला व मानेश्वर मेला, प्लस मानेश्वर मेला, ये कहाँ लगता है? चंपावत में। लड़ीधुरा मेला व मानेश्वर मेला किस जगह पे लगता है? चंपावत में लगता है, ठीक है। अगला लिखना है आपको माउंट मतलब ये कोटेश्वर बांध परियोजना किस नदी पर है? कोटेश्वर बांध, जो कोटेश्वर बांध है बच्चों ये भागीरथी नदी पर है, टिहरी गढ़वाल में, ठीक है। लिखो भागीरथी, और कहाँ पर है? टिहरी गढ़वाल में। कोटेश्वर बांध कहाँ पर है? टिहरी गढ़वाल में, भागीरथी नदी पर, ठीक है। अगला लिखो इचारी बांध किस नदी पर बनाया गया है? टोंस नदी पर। इचारी बांध किस नदी पर बनाया गया है? टोंस नदी पर बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना आपको, टिहरी बांध का डिजाइन किसने तैयार किया था? टिहरी बांध का डिजाइन, टिहरी बांध का डिजाइन किसने तैयार किया था? ये किया था बच्चों अपने आप में जेम्स ब्रून द्वारा, ठीक है। डिजाइन किसने तैयार किया था? जेम्स ब्रून के द्वारा, जेम्स ब्रून के द्वारा किया गया था, इस डैम का डिजाइन तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा आपको, उत्साऊ बांध परियोजना, उतियासु बांध परियोजना लिखो ऐसे, उतियासु बांध परियोजना, उतियासु बांध यानी उतियासु डैम जो है वो बनाया गया अलकनंदा नदी पर पौड़ी में। अलकनंदा नदी लिखो, श्रीनगर, ठीक है। अलकनंदा नदी कहाँ पर है? श्रीनगर में। और श्रीनगर कहाँ पड़ता है आपको? पौड़ी में पड़ता है, ठीक है, जो डिस्ट्रिक्ट की बात अगर करेगा। अगला लिखो, राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन बनी थी? संतोष चौहान। राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष कौन बनी थी? संतोष चौहान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, हिमाद्री क्या है? हिमाद्री लिखो, राज्य के उत्पादों को हिमाद्री नाम से जो है दूसरे जगह बेचा जाता है, तो लिखो हिमाद्री के आगे लिख लो आप लोग, राज्य के शिल्प उत्पादों को दूसरे राज्य में जो विपणन किया जाता है, ठीक है। लिखो राज्य के शिल्प उत्पादों को, शिल्प उत्पादों को बेचने हेतु ब्रांड का नेम हेतु जो ब्रांड है वो अपने आप में क्या है? हिमाद्री है, ठीक है, इस नाम से इसको बेचा जाता है। अगला लिखना आपको, खोदरी परियोजना किस नदी पर है? यमुना नदी पर। क्या क्या लिखोगे? खोदरी परियोजना किस नदी पर है? यमुना नदी पर।
खोदरी परियोजना किस नदी पर है? यमुना नदी पर है, ठीक है। ये था आपका। अब देखना एक चीज ध्यान से सुनना, यूकेपीएससी स्पेशली ये फालतू के जैसे मतलब ये चीज़ें हैं ना वो पूछता नहीं है, मतलब जो मैं करा तो रहा हूँ, लेकिन अब क्या है कि जिस जैसे आपको पढ़ना तो चाहिए, मैं क्यों कहूँगा कि आप रिस्क लेके जाओ। अधिकांश तो भूगोल वाले पोर्शन को फोकस करता है उत्तराखंड में, ध्यान रखना। उत्तराखंड से अगर वो पूछेगा तो भूगोल के क्वेश्चन ज़्यादा पूछेगा, ग्लेशियर है, झीलें हैं, आपके पास हैं, दर्रे वगैरह हैं। इसके अलावा उत्तराखंड सरकार के एक्ट है ना, एक्ट जो अलग अलग अधिनियम बनाए सरकार ने, वो भी पूछता है वो, ठीक है। तो एक क्लास, स्पेशल क्लास किसी न किसी दिन एक्ट की करा दी जाएगी आप लोगों को। और उम्मीद कीजिए, मान के चलिए, जो भी मैं कराऊंगा आपके एग्जाम तक, कहीं ना कहीं आपको एग्जामिनेशन हॉल पे वो दिखेंगी। यानी आपके साथ आज की क्लास हो या कल की हो या आने वाले जब तक आपके एग्जाम नहीं होते हैं, ये जो मैं कराऊंगा कहीं ना कहीं आपके लिए आपके एग्जामिनेशन हॉल पे वो आपके साथ टकराएंगी। तो आज की क्लास जैसी भी हो, जो भी हो, इन चीज़ों को ध्यान में रखना कि हमारा कहीं ना कहीं पे ये आज, आ, मतलब फ्यूचर में काम आएंगी। तो मैं उस टाइप की जो प्रमुख एक्ट हैं उत्तराखंड सरकार के, कहीं ना कहीं एक दिन आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.